तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने iphone का बैकअप ले पाएंगे अपने विंडो कंप्यूटर में या फिर बोल सकते हैं मैक सिस्टम पे, लैपटॉप हो या कंप्यूटर हो, बहुत ही सिंपल स्टेप के थ्रू आप बैकअप ले पाएंगे अपने iphone का। तो आगे आपको मैं सिंपल स्टेप बताने वाला हूं दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने iphone का बैकअप ले पाएंगे अपने सिस्टम पे। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको इस यूआरएल पे जाना है या भी बोल सकते हैं आपको ये वाला एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेना है, AOMEI MBbackupper। इसका यूआरएल का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। ये आप दोनों पे इस्तेमाल कर सकते हैं, मैक पे या फिर विंडो पे, दोनों पे आप इसका यूज़ कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पर डाउनलोड फ्रीवेयर पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिखाएगा। मैंने इंस्टॉल कर रखा है, तो सिंपली आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो दोस्तों सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपको ऐसा सिंपल सा इंटरफेस दिया होगा। यहाँ पर दिया गया है फोटोज बैकअप, यहाँ दिया गया है कस्टम बैकअप्स। नीचे की तरफ देखेंगे जो कि प्रो वर्जन के लिए है। अगर आप फ्री में यूज डाउनलोड करेंगे या बोल सकते हैं अगर आप फ्री वर्जन यूज़ करेंगे तो आपको ये नीचे वाले जो प्रो वर्जन वाले दिख रहे हैं फीचर, ये आपको नहीं मिलेंगे। बाकी सारे फीचर यहाँ पर काम करेंगे। अगर आप इसको बाय करेंगे तो ये फीचर भी काम करेंगे जो कि बहुत काम के है। वो फीचर क्या है उस पूरी ब्रीफिंग आपको मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आएंगे फोटोज़ पे, तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपको यहाँ पर जैसे ही आप अपना iphone कनेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर कनेक्टेड दिखा देगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली फोटोज़ बैकअप वाला क्लिक हो जाएगा और आपको नीचे बैकअप पे क्लिक करना होगा और बैकअप आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो सिंपल सी स्टेप ये होगी। और अगर जो कस्टम बैकअप वाला दिया गया, आप कस्टम बैकअप पे जाएंगे, यहाँ पर आप photos, music, movie, videos, contact और मैसेज सारा बैकअप यहाँ पर आप ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद वापस अगर आप बैक आएंगे, बैक आने के बाद यहाँ पर अगर आपके पास जैसे कि डुप्लीकेट फ़ोटोज़ होती हैं, मान लो हमने एक ही फ़ोटो को दो बार क्लिक कर लिया या फिर हमने एक ही फ़ोटो को गलती से दो या तीन बार हमने उसको कॉपी पेस्ट कर लिया तो वो ज़्यादा हो जाती है, पर हमें फाइंड करना तो मुश्किल हो जाता है क्योंकि इतनी सारी तो फ़ोटोज़ रहती हैं। तो आप इसके थ्रू बहुत ही ईजीली फाइंड कर सकते हैं कि आपके पास कितनी फाइलें डुप्लीकेट है या बोल सकते हैं कितनी फ़ोटोज़ आपकी डुप्लीकेट्स हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप स्कैन पे करेंगे, सॉरी स्कैन कंप्यूटर का आ रहा है। जैसे ही आप आईओएस क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर आपका स्कैन आईओएस डिवाइसेस आ रहा है, तो पूरे आपका आईओएस का डिवाइस को स्कैन कर लेगा और जो भी उसको लगता है डिटेक्ट करेगा या जो भी आपके पास डुप्लीकेट फाइल होंगी आपको यहाँ पर बता देगा, जिसको आप इजीली डिलीट करके अपने iphone का स्पेस को आप खाली कर सकते हैं या बोल सकते हैं फ्री कर सकते हैं। ये फीचर भी बहुत काम का दिया गया है यहाँ पर। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर लिखा गया है फुल बैकअप। इससे क्या हुआ, आप अपने iphone का पूरा बैकअप ले लेंगे, आपको एक एक चीज़ इसमें ऑटोमेटिक बैकअप हो जाएगा, जिसको बाद में अगर आपने फॉर्मेट करना है या फिर अपना iphone चेंज करना है उसके बाद ईजिली आप रिस्टोर कर पाएंगे। तो यहाँ बैकअप पे क्लिक करके आप यहाँ पर बैकअप ले पाएंगे कनेक्ट करने के बाद, ठीक है। उसके बाद वहाँ पर दिया गया है H E I C converter, जो कि बहुत ही काम का फीचर है। ये मेरे साथ तो हमेशा ही होता है यार, ये फीचर तो बहुत काम का है। होता क्या है, अगर आप अपने iphone में कोई भी फ़ोटो को क्लिक करते हैं वो H E H E I C version पे होती हैं। उससे क्या होता है, अगर आप उनको कहीं सेंड करते हैं या कहीं भी भेजते हैं तो अधिकतर ऐप्स तो सपोर्ट कर लेती हैं, पर कुछ कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जो उसको सपोर्ट नहीं करती, जिससे आगे दिक्कत होती है। जैसे कि मैं आपको ये बता रहा हूँ, जैसे अगर आप वीडियो भी रिकॉर्डिंग करते हैं वहाँ पर iphone में, तो उसका जो वर्जन रहता है iphone की वीडियोस का या फोटो का एच ई आई सी बोलता है, हाई एफेंसी वीडियो होती है या फिर हाई एफेंसी इमेजेस होती है, जिसमें क्या रहता है फ़ोटो की क्वालिटी बेस्ट होती है, बट जो इमेज है, जो साइज़ होता है वो कम रह जाता है। बट होता क्या है यार, जैसे वीडियो में तो हमेशा ही होता है, फ़ोटोज़ तो हर जगह एक्सेस हो जाती है, पर वीडियो में तो बहुत दिक्कत होता है। अगर आपने iphone से कोई वीडियो को रिकॉर्डिंग करी है और उसको अगर आप कहीं और शेयर कर, जो उसका फॉर्मेट रहता है ना वो मिसमैच का रहता है, तो उसके लिए फिर मुझे कन्वर्टर यूज़ करना पड़ता है, तो बहुत दिक्कत होती है। बट ये सॉफ्टवेयर आपका वही काम करने वाला है। यहाँ पर आप डायरेक्टली कन्वर्ट कर सकते हैं इमेजेस को, वीडियोस को, एच ई इमेजेस से लेकर नॉर्मल इमेजेस पे, जे पी जी में, और यहाँ पर सब फॉर्मेट दिए गए हैं आपको, जिस फॉर्मेट में भी करना है आप यहाँ से उसको ईजिली कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद दिया गया इरेज फ़ोन। अगर आप अपने iphone को पूरा डिलीट करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करो और पूरा आप यहाँ से इरेज कर सकते हैं। ये तो हो गए जो फ्री आपको जो सिंपल फ्री में आपको जो फीचर बनने वाले हैं। उसके बाद जो काम के जो बोल सकते हैं इंपॉर्टेंट फीचर हैं, इंपॉर्टेंट तो हैं, काम के तो हैं, iphone टू iphone ट्रांसफ़र। अगर आपके पास दो iphone है या फिर अगर आप एक iphone बेच रहे हैं और दूसरा अगर iphone आप ले रहे हैं, तो आपको होता है यार कि यार मेरे पुराने वाला iphone का डेटा मेरे नए वाले में आ जाए, तो आप इसके थ्रू बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। सब सिंपली आपको करना क्या होगा, दोनों डिवाइस को उसकी ओरिजिनल आपको केबल से कनेक्ट करना होगा। अगर आपके पास ओरिजिनल केबल नहीं है तो शायद ये फीचर काम ना करें, बट आपको दोनों ओरिजिनल केबल से अपने iphone को कनेक्ट करना होगा और सिंपली एक iphone का डेटा आप अपने दूसरे iphone पे ईजिली रिस्टोर या बैकअप कर पाएंगे। उसके बाद नीचे दिया गया है ट्रांसफ़र टू iphone. ये है कि अगर आपको, अगर आपको अपने कंप्यूटर से अपने, अ, iphone में कोई डेटा को ट्रांसफ़र करना है तो आपको ये काम का फीचर आपको लेना पड़ेगा, तो ही अपने डेटा को कंप्यूटर से आप अपने iphone में डाल सकते हैं, नहीं तो वो जाएंगे नहीं, सिर्फ बैकअप ही आप ले सकते हैं। तो ये फीचर भी यहाँ पर बहुत काम का दिया गया है। उसके बाद वहाँ देखेंगे लास्ट फीचर और क्या दिया गया है। लास्ट फीचर है ट्रांसफ़र टू कंप्यूटर। iphone को कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर बैकअप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप बैकअप पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपसे पूछेगा कि आपको अपने iphone पे यहाँ पर ट्रस्ट पे क्लिक कर देना है। अगर पहली बार करेंगे तो मैंने कर दिया है और ये हो चुका है। यहाँ पर नीचे आपको एड्रेस बता रहा होगा कि ये जो भी आपका बैकअप रहेगा यहाँ कहाँ सेव होने वाला है, तो आप यहाँ डायरेक्ट इस पर क्लिक करके उस फोल्डर को भी डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, या फिर अगर आप चेंज करना चाहें पर कहीं और आपके ड्राइव में वहाँ सेव हो तो आप यहाँ पर ड्राइव को भी चेंज कर सकते हैं ताकि आप इजीली उसको सेव कर सकें और बाद में एक्सेस कर सकें। तो सिंपली जैसे ही कनेक्ट हो जाएगा प्रॉपर तो यहाँ पर ऑटोमेटिक टिक आपको दिख जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे, स्टार्ट बैकअप पे क्लिक करेंगे तो आपका iphone यहाँ पर बता देगा क्या नाम का iphone है और यहाँ पर कितना डेटा है, वो पूरा यहाँ पर कंफर्म करना चालू कर देगा या फिर बैकअप यहाँ पर चालू हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर वो लेना चालू हो चुका है। उसके बाद यहाँ से आप चाहें तो न्यू बैकअप भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल स्टॉप कर देता हूँ क्योंकि फ़ोटोज़ तो बहुत ज़्यादा है तो उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। तो ये नॉर्मल सा हो गया, पहले बैकअप अपने करके देख लिया। उसके बाद आप यहाँ कस्टम पे जाएंगे, कस्टम पे जाने के बाद आपके ऑटोमेटिक यहाँ पर टिक ले लेगा, ठीक है। कॉन्टैक्ट की परमिशन नहीं हो तो कॉन्टैक्ट आपको ऐसा परमिशन देना रहेगा और उसके बाद कॉन्टैक्ट की परमिशन भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसको यहाँ से आपको कैंसिल कर देना है और जो भी बैकअप लेना हो लेना। लाइक अब मेरे को वीडियोस फ़ोटोज़ के मैंने हटा दिया, कॉन्टैक्ट हटा दिया, मैसेज हटा दिए, वीडियोस हटा दी। अब जो भी मेरे पास जो भी वीडियोस को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अब मुझे सिर्फ म्यूज़िक का ही लेना है। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक करा और जो भी मेरे पास म्यूज़िक होगा, वैसे म्यूज़िक है नहीं मेरे पास, तो अगर आपके पास म्यूज़िक हो गए तो जैसे मेरी पूरी फ़ोटोज़ आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरी फ़ोटोज़ एक्सेस हो गई हैं। तो आप सिंगल एक एक फ़ोटो को भी क्लिक करके ले सकते हैं। अगर वीडियो हो तो वीडियो भी मिल जाएगी, लाइव फ़ोटोज़ भी हो या फोल्डर वाइज हो, स्नैपचैट हो, वी एन हो, तो आपको एक एक चीज़ यहाँ पर मिल जाएगी। तो बहुत ईजीली आप उसका बैकअप ले सकते हैं। तो मुझे तो यार ये चीज़ बहुत अच्छी लगी। सिंपल सी प्रोसेस है, मैंने यहाँ सेलेक्ट करा जो भी चीज़, अब मैंने यहाँ क्लिक करा, स्टार्ट बैकअप पे क्लिक करूँगा तो जो जो मैंने वहाँ सेलेक्ट करा था वो ऑटोमेटिक यहाँ पर बैकअप होना चालू हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये बैकअप हो रहा है। अगर ये पेड वर्जन होगा तो इसमें बहुत स्पीडली होगा और बहुत क्विकली हो जाएगी और जो साथ में फीचर है वो भी आपको मिलेंगे। तो अगर आप इसका पेड वर्जन लेना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, आप जाके वहाँ से इसको बाय भी कर सकते हैं। बट एक बार इसको यूज़ करके ज़रूर देखिएगा कि आपको ये कैसा लगा और बाद में आप उसको इजीली रिस्टोर भी कर पाएंगे। अब देखेंगे बैकअप हो रहा है, जितने एमबी का बैकअप था यहाँ पर सब यहाँ पर दिख जाएगा और 20 फाइलें हो रही हैं, ये सब यहाँ पर आपको पूरा कैलकुलेटर होकर दिख जाएगा और बाद में आप उसको इजीली रिस्टोर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि यार आपको ये वाली वीडियो मेरी कैसी लगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, या अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल Subscribe करना ना भूलें और साथ में नोटिफिकेशन वाला आइकन को दबाना भी ना भूलें, ताकि जैसे ही कोई मैं नई वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन हो। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।